चलो बताती हूँ मैं, है ना, बहुत लेट हो जाएगा फिर। देखो आपको बस इसको एक एक पॉइंट पढ़ के सिंपल कॉन्सेप्ट से अर्थमेटिक के इसमें, जैसे कि फिलर बेस्ड में होते हैं वही चीज है, वेरिएबल कह दो फिलर बेस्ड होगी, बात वही है ना। यहाँ पर आपको वेरिएबल्स की वैल्यू बतानी है। अभी सर इधर देखो क्या गिवन है, gross pay of a person is sum of two components. तो हमें यहाँ पर बोला है इन्होंने कि जो ग्रॉस पे है, मैंने कल भी ऐसा एक क्वेश्चन आपको करवाया था, तो ये दो चीजों का है आपका सम, किसका, basic pay plus commission. Okay, वहां पर क्या था, बेसिक पे प्लस अलाउंसेस था या इंसेंटिव्स था या कमीशन है, सेम वही चीज होती है। ओके, आगे बोला gross pay of Arun is forty thousand more than that of Kabir. तो यहाँ पर अगर हम ग्रॉस पे की बात करें तो जो अरुण का है वो कितना है, कबीर से यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड ज्यादा है। Okay, and the basic pay and his commission is okay, and basic pay of Arun is eighty percent of his gross pay. तो अगर हम सिर्फ अरुण की बात करें, ठीक है, तो अरुण के केस में इन्होंने बोला है जो इसकी बेसिक पे है ये इसकी टोटल ग्रॉस पे का कितना है, एट्टी परसेंट है। Okay, and his commission is four thousand more than that of Kabir. तो अरुण की अगर हम कमीशन की बात करें तो जो अरुण की कमीशन है वो कबीर से कितनी ज्यादा है, फोर थाउजेंड यहाँ पर ज्यादा है। Very good Gagan, well done. अब आगे देखते हैं क्या बोला है इन्होंने। Okay, gross pay of Kabir is J percent less than that of Arun. ठीक है, तो इन्होंने मेरे से यहाँ पर एक चीज और बोल दी कि जो ग्रॉस पे ऑफ कबीर है इतनी है। चलो इस पॉइंट को यहाँ पर अभी होल्ड करते हैं क्योंकि हमें पहले ग्रॉस पे तो पता लगे। While the commission earned by Arun and Kabir together is four four triple zero. तो कमीशन मुझे दोनों का डिफरेंस पता है और दोनों की कमीशन का सम भी इन्होंने दे दिया कितना, फोर्टी फोर थाउजेंड। अब मैंने आपको बताया था मेल फीमेल वाली एक डीआई कराई थी प्रीलिम्स में कि डायरेक्टली आपको अगर डिफरेंस और दोनों का सम पता है तो क्या होगा, जो ए माइनस के है that is Arun का कमीशन ज्यादा है तो ए की वैल्यू क्या होगी, इन दोनों का सम करके दो से डिवाइड करोगे अड़तालीस बटे दो, ये आ गया आपका चौबीस हजार। क्लियर, ये हो गया आपका अरुण का कमीशन। कबीर का कमीशन कितना हो जाएगा, चौबीस हजार में से चार हजार माइनस करोगे ये आ गया बीस हजार। दोनों वैल्यू आ गई। आप चाहते तो इन दोनों को ऐड करके भी सिंपल निकाल सकते थे। क्लियर, अब आगे देखते हैं क्या, सॉरी, अब यहाँ पर देखो, अब भाई जब मेरे पास ये चीज आ गई तो और भी हम किसी चीज को यहाँ पर रिलेट कर सकते थे क्या कि हमें twenty four thousand, twenty thousand और ये दोनों चीजें मिल गई। ओके, आगे बोला था Arun invested seventy five percent of his commission in a scheme for six year, earn simple interest of rupees K. तो यहाँ पर ये सिंपल इंटरेस्ट अर्न करता है। ओके, होल्ड करते हैं यहाँ पर इन चीजों को।
अब मुझे एक चीज बताओ, इस वाले पॉइंट को उठाओ, ठीक है। मेरे से बोला जो अरुण की बेसिक पे है वो ग्रॉस पे का कितना है, तो टोटल ग्रॉस पे होती है, और बेसिक पे अरुण के केस की बात कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर कमीशन होगा और ये होगा। बेसिक पे अगर 80% है तो कमीशन कितना होगा, 20% होगा, और अरुण का कमीशन तो हमें पता है ना 24,000। अब यहाँ से 20% की वैल्यू होगी, 80% की वैल्यू क्या होगी, इसको 4 से मल्टीप्लाई कर दो, चार चौक सोलह, चार दुनिया आठ और एक नौ, बेसिक पे अरुण की आ गई 96,000। ओके, और ग्रॉस पे ऑफ अरुण क्या हो जाएगी भाई, ये भी आ गई, दोनों को ऐड कर दो, बेसिक पे एंड कमीशन, तो जब दोनों को ऐड करोगे छह चार दस, नौ दो ग्यारह और एक बारह, ये आ गई आपकी 1,20,000। क्लियर कि नहीं, समझ रहे हैं पॉइंट को? ये आप कर सकते हो, मतलब डुएबल है आपके एंड से, कोई लॉजिक नहीं लगा इसमें, ठीक है, मॉडरेट सेट है आपका। आगे देखते हैं, आ, इतना हमारा क्लियर हो गया भाई। जब यहाँ पर मेरे पास ये सारी वैल्यूज आ गई तो मुझे यहाँ पर ग्रॉस पे कनेक्ट किया गया था कबीर का, तो दोनों के बीच में 40,000 का गैप था, तो अगर मैं यहाँ से 40,000 माइनस कर दूं तो क्या आ जाएगा बताओ भाई, सिंपल सी बात है, ग्रॉस पे ऑफ कबीर आ जाएगा, ठीक है, sorry gross pay of Arun मुझे पता है कितना है, आ, ये आता है 1,20,000, तो इसमें से अगर मैं 40,000 यहाँ पर माइनस कर दूं तो कबीर का ग्रॉस पे कितना आ जाएगा, ये तो अरुण का था, कबीर का ग्रॉस पे आपका आ जाएगा यहाँ पर, इसको जब माइनस करोगे 12 में से 4 गया 8, ये हो गया 80,000। और कबीर का कमीशन हमें ऑलरेडी पता था, ये क्या थे दोनों के कमीशन थे, तो कमीशन 20,000 है, तो आपकी बेसिक सैलरी भी आ गई कबीर की कितनी आ गई, आपने 80 में से 20 माइनस किया होगा यहाँ पर, तो ये 60,000 आपकी आ जाएगी। समझ गए? हाँ सब कुछ आ जाएगा, अब इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो अलग से है। ओके, अब आगे आओ, अब जो इन्होंने ऑपरेशंस किए हैं इनके ऊपर अब हम वो इजीली निकाल लेंगे। जैसे यहाँ पर मेरे से जे परसेंट की वैल्यू पूछी थी तो फटाफट अब निकाल लो जे क्या है यहाँ पर, gross pay of Kabir is J percent less than Arun, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँ, दोनों का ग्रॉस पे उठाऊं, ओके, इसका ग्रॉस पे ये रहा, इसका ग्रॉस पे ये रहा, दोनों के बीच में 120 और 80 के बीच में अंतर कितना है आपका, 8 4 12 40 का, ठीक है। और किसके रेस्पेक्ट में बोल रहा है, less than that of Arun, तो अरुण का कितना है 120, तो ये क्या हो जाएगा बताओ, चार तिया बारह, that is one by three, तो ये किसकी फ्रैक्शनल वैल्यू होती है 33.33%। ओके, तो जे परसेंट की वैल्यू अगर इतनी होगी तो जे की वैल्यू हम यहाँ पर लिख सकते हैं परसेंटेज हटा के 33.33। समझ गए इस बात को? परसेंटेज में मत लेना, don't be confuse, J percent is equal to 33.33%। अगर जे की बात करेंगे तो वो होगा 33.33। क्लियर? क्या गलत निकाला अश्विनी?
कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं करनी है बाबा, आगे आओ। अब यहाँ से देखते हैं Arun invested 75% of his commission. तो अगर अरुण की कमीशन की बात करें कितना था, 24,000 था, ठीक है। अब जब इसका आप 75% लोगे, दैट इज 3/4 लोगे, ट्वेंटी फाइव, अ, फोर थाउजेंड का, ये माइंड में भी कर सकते थे, चार छह चौबीस, छह त्रिक अठारह हजार आपने डायरेक्ट यहाँ पर इसका लिया, ठीक है। और बोल रहा है क्या, इसको 6 इयर्स के लिए इन्वेस्ट करता है और रेट कितना रखता है यहाँ पर, अ, अर्न करता है के आपका सिंपल इंटरेस्ट और रेट रखता है 60% ऑफ जे। तो जब आप 60% ऑफ जे करोगे तो 60% ऑफ जे परसेंट करना है, तो भाई जब जे परसेंट लगा हुआ है तो हम इसको ले सकते हैं क्योंकि परसेंटेज इन्होंने ऑलरेडी लगा दिया, दैट इज हम यहाँ पर सीधे सीधे क्या लिख सकते थे भाई बताओ, आप ऐसे लिख लो या फिर आप डायरेक्ट हंड्रेड बाई थ्री कर दो, ठीक है। अब जब इसको सॉल्व करोगे ये 100 होगा, यहाँ से ये सब कैंसिल, क्या आ गया आपका रेट आ गया 20% आ जाएगा रेट आपका। समझ रहे हो बात को कि नहीं, क्योंकि मुझे इस टोटल का परसेंटेज लेना था तो परसेंटेज तो ये रहा, जे की वैल्यू क्या है 33.33 है, 33.33 को हम कैसे फ्रैक्शन में लिख सकते हैं हंड्रेड बाय थ्री, ठीक है। वन बाय थ्री कब होता है जब हम परसेंटेज में लेते हैं। तो इतना क्लियर हुआ कि नहीं ये पॉइंट, यहाँ पर तो किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं है, बोलो डन, आगे बढ़े। अब आपके पास क्या है यहाँ पर, प्रिंसिपल है, रेट है, टाइम है, सब कुछ है, तो ऐसा ही निकाल लोगे कि नहीं। और ऐसा ही को इन्होंने बोला है के, तो पी आर टी बाई हंड्रेड लगाओगे तो 18,000 पर छह दूनी बारह, क्योंकि छह साल के लिए 20% पर लगा रहे हो तो डायरेक्टली आप 120% से मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। इस परसेंटेज से दो जीरो ये चले गए, दो जीरो आए, बारह अट्ठे छियानवे, बारह एकम बारह, नौ दो ग्यारह, two one six double zero, ये हो गई आपकी के की वैल्यू। समझे बात को कि नहीं बताओ। मेरे पास दो वैल्यू ऑलरेडी आ गई, जे की वैल्यू आई इतनी, ओके, और के हमारे पास आ गया two one six double zero. समझ गए बात को। ये न्यू पैटर्न नहीं है रॉबिन, ये तो आपकी वही है जो कल बच गई थी। न्यू पैटर्न इसके बाद कराऊंगी ना, पहले वाला कराऊंगी ना कराऊं, अभी नहीं कराऊंगी तो आप लोग बोलोगे कि मैम छूट गया वो कराओ, ये कल रह गई थी ना आपकी, वो है। ये न्यू पैटर्न नहीं है, फिलर बेस्ड है, ठीक है। ये तो आ चुकी है आपके में एक आध बार। आगे देखो, यहाँ तक हो गया हमारा। अब आगे इन्होंने क्या कहा, Kabir invested 60% of his commission plus K by four plus J by two percent of one five six double zero. अब हम लोग नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। तो 60% ऑफ हिज कमीशन, तो कबीर का कमीशन कितना है पहले ये देख लो, ये आया था हमारा 20,000, ठीक है। तो कबीर के अगर, अ, इधर लिखते हैं, चलो सभी में जगह नहीं है, चलो। कबीर का कमीशन था हमारा कितना? 20,000। ओके, अब मेरे से बोला है, इंग्लिश वाले पे ही चलता नहीं, फिर कुछ लोगों को कंफ्यूजन होने लगेगा। ओके, इसका कमीशन आया था 20,000। अब आगे बोला था कि इसने 60% ऑफ हिज कमीशन, तो 60% करोगे तो 60% कितना होता है भाई? 60% ऑफ 20,000 आप कर रहे हो, तो छह दूनी बारह, मैं डायरेक्ट 12,000 लिख दूं, कोई दिक्कत बताओ, कोई परेशानी यहाँ तक? अब इसके बाद के बाई फोर करोगे, के की वैल्यू आई थी two one six double zero by four, ठीक है, और साथ में बोला था जे बाई टू परसेंट, तो जे की वैल्यू थी thirty three point three three upon में टू, और परसेंटेज भी बोल दिया इन्होंने, लगा दो तो लगा दिया, ये हो गया 15600। अब इसको मैं ये ना लिखकर सीधे वन बाई थ्री कर दूं तो कोई दिक्कत, ठीक है, काटो तीन दूनी छह, छह दूनी बारह, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, ये आ गया यहाँ पर, चार पंचे बीस, चार चौक सोलह, ये इतना हो गया। जब सबको ऐड करोगे चौवन छब्बीस, छह चार दस, पाँच छह सात और एक आठ, तो आठ इसमें जोड़ोगे बारह आठ बीस, कितना आ गया? 20,000 आ गया। फिर से घूम फिर के वही वैल्यू आ गई, ये वो वाला मनी आ गया जो किसने इन्वेस्ट किया, कबीर ने इन्वेस्ट किया। इज इट क्लियर? बताओ। अब इसने एक दूसरी स्कीम में इन्वेस्ट किया 40% पर एनम सी आई। तो भाई मेरे को एक बात बताओ, इसने बोला कि आ, आ, ती, इसने टाइम नहीं दिया यहाँ पर, ये तो बोल दिया कि ये मनी जो है ये मुझे 40% सी आई पर करना है। तो आगे बढ़ते हैं, टोटल अमाउंट विद कबीर, तो अमाउंट क्या होगा, प्रिंसिपल प्लस सी आई, इमेज बन गई। From scheme after 3 year, that is ये जो इन्वेस्ट कर रहा है कितने साल के लिए कर रहा है, 3 साल के लिए कर रहा है, ठीक है। Kabir invested 434, calculation mistake Ashwini बहुत हो रही है, आप थोड़ा सा चेक करो इसको। ये तो कमीशन था और ये इन्वेस्ट किया जो आ, कबीर ने मनी इन्वेस्ट किया, ठीक है। अब मेरे को बताओ 40% को निकालो बाहर, ठीक। इसकी फ्रैक्शनल वैल्यू क्या होगी, four by ten, that is two to ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन। तो 3 साल के लिए हो रहा है तो सक्सेसिव होता है, तो 5 अगर प्रिंसिपल है उस पर 2 का इंटरेस्ट मिल रहा है तो अमाउंट 7 हो रहा है। फिर नेक्स्ट ईयर 5 से 7 हो रहा है, फिर नेक्स्ट ईयर 2 का वो इंटरेस्ट मिल रहा है 7 हो रहा है। तो टोटल यहाँ पर प्रिंसिपल कितना हो गया, 5 का क्यूब दैट इज 125, और ये हो गया 7 का क्यूब दैट इज 343। ये आपका किसको डिनोट कर रहा है, प्रिंसिपल को, ये अमाउंट को, और जो इनका डिफरेंस आएगा ना वो ही क्या होगा हमारा सी आई होगा। तो दोनों का डिफरेंस कितना है, 13 में से 5 किया कितना बचेगा बताओ, 8 बचा। ओके, 3 में से 2 गया 1, और ये आ गया आपका कितना, 3 में से 1 गया 2, 218 जो होगा ये पार्ट किसका होगा आपका इंटरेस्ट का होगा, ठीक है। किसके रेस्पेक्ट में होता है भाई, इंटरेस्ट आपको प्रिंसिपल के रेस्पेक्ट में मिलता है, मतलब सीआई का पार्ट आपका इतना होगा। समझे इस बात को कि नहीं बताइए।
सीआई निकालना आता है कि नहीं तीन साल के लिए? ऐसे इजी पड़ेगा, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। कुछ भी नहीं करना, आपको प्रिंसिपल तो पता ही है twenty thousand that is one twenty five unit की वैल्यू आपको पता है बीस हजार। इसको हटा दो, ये नहीं समझ पा रहे। One twenty five principal already पता था, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, ट्वेंटी फाइव एट जा इधर गया, पांच से काटोगे पांच एक पांच, पांच से का तीस, एक यूनिट की वैल्यू एक सौ साठ, तो सी आई कितना आ जाएगा बताओ? ये है आपका, आ, हमने कितना निकाला था यहाँ पर दो सौ अठारह आया था ना दोनों का डिफरेंस, तो दो सौ अठारह यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी टू एट्टी इंटू कितना, ये है आपका वन सिक्सटी। सॉल्व करोगे सिक्सटीन एट ज़ा वन ट्वेंटी एट, सोलह एकम सोलह, सोलह और बारह ऐड करोगे अट्ठाईस, फिर यहाँ पर दो ऐड सोलह दो बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, मतलब यहाँ पर जो सी आई आपका निकल के आया कितना आया three four eight eight zero. समझ में आया कि नहीं? Three four eight eight zero. देखो यहाँ पर ना कॉन्सेप्ट नहीं है आपका, मतलब कॉन्सेप्ट तो है बट इतना ज्यादा कोई लॉजिक नहीं है, स्टिल आप लोगों से गलतियां हो रही है कहाँ पर, कैलकुलेशन मिस्टेक में, ठीक है। सी आई एस आई इसीलिए आपको एलर्जी है इस टॉपिक से, क्योंकि आप लोग समझ नहीं पाते यहाँ पर हमें कैसे करना है। आगे बढ़ो। ओके, तो इन्होंने बोला जो अमाउंट मिल रहा है आफ्टर थ्री इयर्स वो कितना है, एल है। तो जब मुझे एल की वैल्यू चाहिए तो एल क्या होगा, अमाउंट है कबीर वाला। तो मुझे एक बात बताओ, एल क्या होगा, principal plus C I. Principal कितना है, बीस हजार। ओके, यही तो था, यही तो इन्वेस्ट कर रहे थे यहाँ पर। और यहाँ पर सी आई कितना है, three four eight eight zero. तो टोटल अमाउंट कितना आ गया, total amount of Kabir that is L is equal to five four eight eight zero. Clear? ये पॉइंट क्लियर हुआ कि नहीं बताओ, यहाँ तक डन? चलिए बताएं, आधी कंप्लीट हो गई है, अब अब थोड़ा सा और है, यहाँ से एक एक लाइन और है, उसके बाद फिर बहुत इजी सा है। Kabir purchased an article from shop. अब आपका ये आ गया प्रॉफिट एंड लॉस का कॉन्सेप्ट, सी आई एस आई खत्म। तो कबीर यहाँ से परचेज करेगा एक आर्टिकल कितने का, L minus four eight eight zero. तो भाई एल ये रहा, इसमें से four eight eight zero minus करोगे तो कबीर कितने का परचेज कर रहा है भाई, पचास हजार का ही तो करेगा जब माइनस कर दोगे। Okay, and sold it to Varun at twenty percent profit. तो ये वरुण को सेल कर देता है कितने पर, ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पर। दैट इज कितना प्रॉफिट कमा रहा है ये इस पर, ट्वेंटी परसेंट का। तो अब जो वरुण इसको खरीद रहा है तो वरुण के लिए वो क्या हो जाएगा, कॉस्ट प्राइस की तरह काम करेगा। क्लियर? तो अगर हम यहाँ पर बोल दें कि वरुण के लिए सीपी बोल दें इसको, या फिर हम ये बोल दें कि किस कितने पर बेचा कबीर ने वरुण को, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा भाई, बीस परसेंट का प्रॉफिट, दैट इज वन ट्वेंटी परसेंट इसका करोगे, ये आ गया आपका साठ हजार, ठीक है। ये क्या हो गया आपका वरुण के लिए, वरुण ने जितने पर बाय किया आर्टिकल। क्लियर इतनी बात बताओ?
नेक्स्ट पेज पे चलना पड़ेगा हमें, ठीक है, जगह खत्म हो चुकी है। अब कहाँ तक कंप्लीट कर चुके हैं हम, यहाँ तक ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट तक, ठीक है। अब Varun sold the article, Varun के पास सीपी पर ये कितना आइटम आया था आपका, कितने रुपए का आया था, पचास, सॉरी साठ हजार आया ना, छह हजार आएगा। क्यों छह हजार आएगा बाबा, जब पचास हजार है आपका, ठीक है, मैं बोलूं इसका आप एक सौ बीस परसेंट करोगे, that is what six by five करोगे तो ये साठ ही हजार तो आएगा, ज्यादा कर रहे हो ना अमाउंट, तो छह हजार कहाँ से आ जाएगा। कैलकुलेशन मिस्टेक बाबू साहेब। आगे देखो वरुण ने क्या किया, सोल्ड कर दिया। फिर वरुण अब क्या करेगा, वो कहेगा मैं अब इसको सेल करूंगा, कितने पर, at L minus K minus four hundred by eight hundred percent. तो एल की वैल्यू हमारी कितनी आई थी बताओ, एल आया था फाइव फोर एट एट जीरो, ठीक है, और के कितना आया था हमारा, ये था two one six double zero minus का फोर हंड्रेड अपॉन में दे रखा है आपका एट हंड्रेड परसेंट, तो परसेंटेज लगा है तो सौ और लगा दो नीचे, समझ रहे हैं इस बात को। अब जब इसको इससे माइनस करोगे तो ये आठ आ गया, आठ में से छह गया कितना बचा दो, फिर चार में से एक गया तीन, पांच में से दो गया तीन, जीरो ये आया, और चार सौ फर्दर इसमें से माइनस कर दोगे तो कितना आ जाएगा बताओ, ये आ गया आपका एट, बारह में से चार गया आठ, three two eight eight zero. तो ऊपर वैल्यू कितनी आ गई है आपकी three two eight eight zero, नीचे आ गया एट हंड्रेड इंटू हंड्रेड। और क्या था, मोर देन बोला था ना, ठीक है भाई, थोड़ा सा ध्यान रखना है इस बात को। इन्होंने बोला है वरुण सेल कर रहा है आर्टिकल को इतने परसेंट मोर। तो मैं आपको, मैंने एक चीज बताई थी, अगर सपोज हंड्रेड सीपी था और मैं आपसे बोलूँ twenty percent more, that is आप जो वैल्यू लेते थे वो हंड्रेड प्लस ट्वेंटी लेते थे, मतलब एक सौ बीस लेते थे, किस पर लेते थे, पुराने वाले पे लेते थे। तो अब ये जो मोर बोल रहा है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर प्रीवियस जो भी यहाँ पर क्या था, more than the price at which Kabir bought the article, ठीक है, कबीर ने कितने पर बाय किया था आर्टिकल बताइए, कबीर ने जो यहाँ आर्टिकल बाय किया था वो कितने पर किया था, हमने वैल्यू निकाली थी यहाँ पर, आ, ये आया था वरुण, वरुण के लिए जो कॉस्ट प्राइस था भाई, जिस जितने पे उसने यहाँ पर क्या था देखो, bought the price Kabir bought the article, ठीक है, L minus more than the price Kabir bought the article, कहाँ गया ये वाला पॉइंट, ओके टोटल यहाँ पर हो गया Kabir purchase the article from the shop at L minus four eight eight zero, L ये था आपका, ठीक है, फोर एट जीरो माइनस क्या था, मतलब कबीर ने जो आर्टिकल बॉट किया था वो कितने पर किया था, ये था पचास हजार, हमने ऑलरेडी ये काउंट कर लिया था, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना कि मैम कहाँ से ले रहे हो ये पॉइंट, ये हमने ऑलरेडी इस लाइन से यहाँ पर काउंट कर लिया था, ठीक है। तो अब ये जो आया है मोर देन किससे बोल रहा है, इसी वाले पॉइंट से बोल रहा है कि इससे मोर है कितना, फिफ्टी थाउजेंड से। तो जो हम फाइनल वैल्यू लेंगे अगर मैं आपसे बोलूं कि हंड्रेड है, ठीक है, आ, या कोई चीज एक्स है, ठीक है, और मैंने बोल दिया ट्वेंटी परसेंट मोर अगर इसका लेना है तो आप क्या करते थे, x plus twenty percent of x, यही तो लिखते थे, ये लिखते थे कि नहीं बताओ? इस पॉइंट को समझ रहे हो? मैं जो स्टेटमेंट आपको बता रही हूँ इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा। तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, अब इसको हटाओ क्योंकि ये एक्सप्रेशन हम निक-, अ, लिख चुके थे, फाइनल हमारा इस तरह से बन रहा था, ठीक है। ये किसका होगा बताओ, फिफ्टी थाउजेंड का ही तो होगा, क्योंकि इन्होंने किससे कंपेयर किया, कबीर ने जितने पर बाय किया था, कितने पर किया था, पचास हजार पे, और मोर बोल रहा है तो भाई क्या होगा, पचास हजार में प्लस करोगे। कौन सा रूल लगाया, ये वाला। सिंपल सी बात है, किसी भी चीज का अगर आप आ, क्या कहते हैं मोर ले रहे हो उतना ही, तो भाई उसी का उतना परसेंट ऐड कर दोगे। यहाँ तक डन कि नहीं, ये पॉइंट समझ में आया? बस वही है कि आपको जब छोटी डिजिट्स में देता है तो आप समझ जाते हो, बड़ी पे देता है तो थोड़ा सा समझने में प्रॉब्लम होती है कुछ लोगों को। अब इसे जब सॉल्व करोगे तो यहाँ पर देखो दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल, दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल, आठ से काटो, आठ चौक बत्तीस, आठ एकम आठ, आठ एकम आठ, ये चला गया यहाँ से और ये जीरो हो गया, ठीक है। जब आप इसमें ऐड करोगे, पांच से पहले मल्टीप्लाई करो तो जीरो, पांच एकम पांच, पांच एकम पांच, पांच चौको बीस, ऐड करोगे सेवन जीरो फाइव फाइव जीरो, ये वैल्यू आपकी क्या आ गई, जो इसने बोला था क्या कि वरुण इसको सेल करता है, तो वरुण इसको जिस प्राइस पर सेल करता है वो आपका कितना आ गया, सेवन जीरो फाइव फाइव जीरो। समझ गए आप इसको कि नहीं आया पॉइंट, ये समझ आ गया। आफ्टर मार्क्ड अप, आगे इन्होंने बोला है क्या कि कबीर बॉट आर्टिकल, यहाँ तक हमारा डन हो गया। After marked the article M by two percent, आपको पता है मार्कअप किस पर होता है, बताओ मार्कअप किस पर करते हो, सीपी पर ही तो मार्कअप करते हो। कई बार क्वेश्चन कराया है मैंने, मार्कअप परसेंटेज किस पर निकालते हो आप, सीपी और एमआरपी के बीच की कड़ी होती है ये, तो M by two percent above बोला है, ठीक है। The cost price of, the cost price and gives the discount of one nine four five zero. अब मेरे को एक बात, बात, बात बताओ, आपके पास सेलिंग प्राइस पता है, ठीक है, डिस्काउंट पता लग गया कितना, आ, ये बोला है वन नाइन फोर फाइव जीरो, ठीक है। तो मुझे एक चीज बताइए, डिस्काउंट क्या, सॉरी एमआरपी क्या होता है आपका, MRP is equal to selling price और इस पर जो डिस्काउंट देते हैं तो दोनों को ऐड कर दोगे तो आपका एमआरपी आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, ठीक है। सिंपल कॉन्सेप्ट है आपके प्रॉफिट एंड लॉस के, पांच पांच दस, पांच चार नौ और एक दस, नौ और एक दस, और ये हो गया सात आठ और एक नौ। टोटल एमआरपी आपका कितना आ गया, हम क्यों निकाल रहे हैं, रीजन भी है बाबा, क्योंकि मुझे यहाँ मार्कअप परसेंट दे रखा है, तो एम क्या है, अननोन है, तो मुझे क्या चाहिए मार्कअप के लिए, सीपी चाहिए और क्या चाहिए, एमआरपी। सीपी ऑलरेडी वरुण के लिए गिवन है, कितना निकाल चुके थे, साठ हजार, और यहाँ पर एमआरपी भी आ गया उसके अकॉर्डिंग जो भी आ, इसने परचेज किया था नब्बे हजार। क्लियर। अब एमआरपी है, सीपी है, तो मार्कअप परसेंट नहीं निकाल लोगे, इसको मैं हटा रही हूँ, ठीक है, यहाँ पर हमें इसकी कोई नीड नहीं थी। ओके, अब हम निकालेंगे यहाँ पर क्या, मार्कअप परसेंट।
तो मार्कअप परसेंट क्या होता है आपका, नीचे किसके रेस्पेक्ट में, पहली बात ये होता है ये सीपी के रेस्पेक्ट में होता है, तो नीचे सीपी कर दिया, ऊपर क्या होगा एमआरपी और सीपी का डिफरेंस। तो एमआरपी कितना है आपका 90,000 और सीपी कितना है 60,000। पूरा मैंने लिख दिया ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। 30 ऊपर आ गया, 60 नीचे, तो one by two that is fractional value of 50%, that is M is equal to what, 50 आ गया। क्लियर है कि नहीं? बिल्कुल सही था गगन आपका, ठीक है। 50 ये यहाँ तक हमारा क्लियर हुआ। ओके, अब मेरे से यहाँ पर एम बाय टू परसेंट दिया गया है, तो अब ये वैल्यू किसकी थी आपकी, ये मार्कअप परसेंट है, एम नहीं आया, ठीक है, डोंट बी कंफ्यूज, ये मार्कअप परसेंट था, M is different thing, markup percent. तो ये टोटल आया है आपका 50% और यही बोला है मार्कअप कितना है M by two percent, that is this value is equal to M by two percent. तो एम इज इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका, M percent is equal to, five two ज़ा टेन, हंड्रेड परसेंट, या फिर हम कह सकते हैं एम इज इक्वल टू कितना 100। समझे इस बात को, एम फिफ्टी नहीं, वो मार्कअप 50 था आपका, ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि इसको भी जनरली हम लोग एम से ही डिनोट करते हैं, तो यहाँ पर कंफ्यूज होने के चांसेस ज्यादा है। M is equal to 10, clear यहाँ तक, सॉरी 100, क्लियर। क्या बात है, आज स्टूडेंट्स बहुत कम है, सब प्री की तैयारी में लगे हुए हैं क्या इस टाइम, या त्योहार आ रहा है ना, हाँ ये भी तो है, भूल गई थी, पुताई उताई चल रही होगी, पेंट वेंट घर में सफाई चल रही होगी। आगे देखो क्या, After selling the article, Varun go to a juice shop and ordered N plus eighty M L of Monga juice. ठीक है, अब ये जो पार्ट है हम इसको नेक्स्ट पेज पे भी सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, क्योंकि मुझे जगह फिर आपको समझ में नहीं आता ना, ज्यादा मैं घिचपिच कर दूँ। अब यहाँ से शुरू करेंगे, ठीक है, आफ्टर सेलिंग, अब आपका उसका कॉन्सेप्ट आ जाएगा मिक्सचर एलिगेशन का। तो इसको सेल वेल करने के बाद वरुण जाता है जूस शॉप पर और ऑर्डर करता है मोंगा जूस, ठीक है। मोंगा मिक्सचर है किसका आपका, मैंगो एंड ऑरेंज का। तो ये मैंने इस तरह का क्वेश्चन आपको पहले भी करवाया था। The ratio of mango and orange juice in Monga juice is commission of Arun. तो अरुण का कमीशन आया था आपका 24,000 और ये आया, ये तो 16,000, तो 24 और 16 ऐड करोगे 6 4 10 2 3 और 1 कितना हो जाएगा आपका 4, तो ये 40,000 आ गया। Is to commission of Kabir, तो कबीर का कमीशन हमारा 20 आया था, तो 40,000 एंड 20,000 का रेशियो टू इज टू वन का रेशियो आ गया मैंगो और आपका किसमें, अच्छा शादी भी है <laughs> टू इज टू वन, पता नहीं भाई, मैं तो, मुझे तो बहुत टाइम हो गया किसी की शादी में गए। Varun wants the, uh, to drink more quantity of orange juice, इसको चाहिए था ऑरेंज जूस ज्यादा मैंगो जूस में। So he ordered shopkeeper to add 400 ml of orange juice. तो इसने कहा भाई क्या, अगर मैं इसको सपोज 2 ए और ए मान लूं, तो इसने बोला क्या कि हमें ऑरेंज जूस चाहिए ज्यादा, तो इसने 400 ml orange juice ज्यादा डलवा दिया, ठीक है, इनिशियल का।
Now the quantity of orange juice become thrice of mango juice. तो अब इनका रेशियो हो जाता है वन इज टू थ्री का। क्यों? क्योंकि जो आपका ऑरेंज जूस है वो इसका थ्राइस हो जाता है। तो मेरे को आप एक बात बताओ, या तो आप इसको सिंपल भी सॉल्व कर सकते हो क्योंकि इसमें कोई ऐसी कैलकुलेशन नहीं है। टू ए अपॉन में ए प्लस फोर हंड्रेड, ये रेशियो है आपका किसका, मैंगो ऑरेंज का, और अब फाइनल हो गया थ्री, वन बाय थ्री। तो थ्री टू ज़ा सिक्स में से एक या five A is equal to four hundred, that is A की वैल्यू एट्टी आ गई। क्लियर? ए की वैल्यू आपके पास आ गई, क्लियर, यहाँ पर 80। आगे क्या बोला इन्होंने, तो जब ये 80 आ गई तो दैट इज ये वैल्यू इज एट टू ज़ा one sixty and this value is eighty. आगे हमसे कुछ पूछा है तो देख लो भाई, कुछ पूछा हुआ इन्होंने इस पर रिलेटेड क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या था, find M is how much percent of N. M is how much percent of N. N था क्या आपका, हम्म, N plus eighty, okay Varun, N plus eighty M L of moonga juice. तो मोंगा जूस जो टोटल था ये था हमारा एन प्लस एट्टी। तो भाई मुझे, मेरे को एक बात बताओ, अगर ये टोटल कितना है मोंगा यहाँ पर two A plus A three A है, ओके, और थ्री ए एट्टी, इसकी वैल्यू तो three into eighty, that is this value is two forty. तो यहाँ पर अगर मैं आपसे बोलूँ इसकी वैल्यू बता दीजिए कितनी होगी, तो आपको पता लग रहा है भाई जब total moonga juice is two forty and this is also equal to N plus eighty, so N's value is one sixty. Clear? अब एन की वैल्यू आपके पास वन सिक्सटी है और एम की वैल्यू कितनी है हंड्रेड, तो परसेंटेज निकालना है, निकाल दो। क्या निकालोगे, M is how much percent of N, तो एम कितना था सौ और एन आया हमारा वन सिक्सटी, दैट इज काटो पीटो इसको, ये गया यहाँ से दो पंचे दस, दो अट्ठे सोलह, five by eight is the fractional value of what, sixty two point five percent. Gurgaon में शादी यार दूर है, तबीयत वैसे ही खराब है, वैसे भगा देंगे अगर वहां पर टेम्परेचर चेक हो रहा होगा कि भाई कोरोना तो नहीं ले आई। मुझे कल जाना था काम से, लेकिन तबीयत इतनी खराब है कि अब क्या ही बताऊं, क्लास ही ले लूं कल, बहुत बड़ी बात है। आज तो मैंने तैयार था तो जैसे तैसे हिम्मत कर ली है थोड़ी सी। नेक्स्ट, अब इस क्वेश्चन में क्या पूछा है, find the total amount received by Arun after six year from the scheme which he invested. तो अगर हम अरुण की बात करें, ठीक है, तो अरुण ने जो इन्वेस्ट किया था, मेरे को एक बात बताओ, एस आई अरुण का कितना आया था, दो सौ सोलह, two one six double zero, okay. और अरुण ने इन्वेस्ट कितना किया था, अपना कमीशन का three by four, that is eighteen thousand. तो अमाउंट क्या होगा, प्रिंसिपल प्लस आपका एस आई, तो अठारह हजार, दैट इज एक सौ अस्सी में दो सौ सोलह ऐड कर दो, यही आंसर छह आठ और एक नौ, तीन सौ छियानबे, ये आपका आंसर हो जाएगा। है किसी ऑप्शन में three nine six double zero, option number B is correct. Simple question है। देखो आगे बोला है three M by four is how much percent more और less than that of J. J's value is thirty three point three three, three M by four is three hundred by four, okay, ये आपका थ्री हंड्रेड बाय फोर है।
अब मुझे एक बात बताओ, इसको हम क्या लिख सकते हैं? हंड्रेड बाय थ्री लिख सकते हैं। लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? J is hundred by three या थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री। अब यही बोला है कि three M by four that is three hundred by four is how much percent more और लेस, मोर और लेस हंड्रेड बाय थ्री। एक सेकेंड यार, या फिर आप ऐसे कर लो, पता है कैसे, सॉरी, हम्म, पहले मैं इनका रेशियो निकाल लूँ, तो रेशियो से भी सिंपल कर सकते हो। थ्री हंड्रेड बाय फोर ये हो गया, तो ये हो गया चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंचे बीस, तो डायरेक्ट ऐसे लिख दो सेवेंटी फाइव इस टू ये कितना है हंड्रेड बाय थ्री। तो जब इधर करोगे पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौको सौ, तो ये हो गया तीन रकम नौ, नाइन इस टू फोर का रेशियो आया। कितना ज्यादा है बताओ यहाँ पर, ये पाँच और किससे ज्यादा है, मोर और लेस देन जे, तो जे वाला है फाइव बाई फोर। ये किसकी फ्रैक्शनल वैल्यू होती है वन ट्वेंटी फाइव परसेंट, और डेफिनेटली ज्यादा है तो वन ट्वेंटी फाइव परसेंट मोर। कौन सा option correct, none of these correct हो जाएगा। क्लियर, समझ रहे हो? नहीं आ, कादम्बरी अमन मैं करवाऊंगी यार, दूसरी वाली भी करवाऊंगी। आज तो क्लास लेनी है, भले ही कल मैं पूरे दिन, क्योंकि यार देखो अब आधा छोड़ने का कोई मतलब नहीं, रेस्ट मीन्स कंप्लीट रेस्ट, ठीक है, अब बीच में छोड़ने का मतलब नहीं है। आज पूरी क्लास कर लो, अगर ज्यादा प्रॉब्लम हुई तो कल मैं नहीं लूंगी क्लास, ठीक है, कल लीव कर देंगे। परसों अगर सही होगी तो दो घंटे क्लास होगी, नहीं तो कल छुट्टी करनी पड़ेगी। फीवर आ गया है, पता है यार दिक्कत ये होती है फीवर के बाद बॉडी लूज होने लगती है एकदम। इसे करो। L plus K by two का मान बताइए। अब यहाँ पर देखो एल की वैल्यू कितनी आई थी आपकी, L plus K by two बताना है तो बता दो यार, इसमें है ही क्या। आज आपके यूट्यूब पे ना मैंने इतने बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस लिए हैं लॉजिकल मेंस के, तो जो भी मेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हो ना वहां जरूर आना, बहुत ही गोल्डन क्वेश्चंस हैं आज जो मैंने लिए। L plus K by two, तो एल की वैल्यू थी five four eight eight zero, K आया था टू वन सिक्स अपॉन में टू। ये कितने बार जाएगा यहाँ से, दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, तो वन जीरो एट इसमें ऐड कर दो, आठ आठ सोलह पाँच, ये हो गया पाँच और एक छः, सिक्स फाइव सिक्स एट किस में आ रहा बताओ, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट इसका आंसर बताओ। दूसरी वाली इजी है इसलिए करवा दे रही हूँ, टफ होती तो मैं छोड़ देती, ठीक है, आज ना कराती, दिमाग नहीं लगाना उसमें ज्यादा। हायरार्की बेस्ड है, आप लोगों ने किया, जैसे आपका फनल होता है ना, मेरे पास फनल का बहुत अच्छा सेट है जो मैं आपको कराने वाली हूँ, बबल का भी बहुत अच्छा है और सनबर्स्ट भी है। और किसी के पास अगर पुली बेस्ड डीआई अगर आपके पास किसी के पास हो ना, कहीं भी आपने देखी हो तो मुझे एक बार सेंड करिएगा, ठीक है, क्योंकि मैंने अपने कंटेंट राइटर से बोला तो वो बोल रहे थे दो तीन तरह की बता रहा था, तो एक तो मुझे लगा बिल्कुल भी सिलेबस का हिस्सा नहीं, तो आपने जहाँ पर एक कहीं पर भी देखी हो तो मुझे एक बार टेलीग्राम पे आप लोग मैसेज कर दीजिएगा पर्सनल, ठीक है। The difference between mark price of laptop of Varun and price of the Kabir purchase the article, ठीक है, mark price of laptop of Varun, तो एमआरपी तो ऑलरेडी हम निकाल चुके थे, कितना आया था बताओ, इसका आंसर बताओ कितना आ रहा है। एमआरपी आपका आया था नाइन्टी थाउजेंड, ठीक है, मुझे याद है क्योंकि एक ही तो एमआरपी आया था, और कबीर ने जो बाय किया था वो पचास हजार आया था, तो दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है चालीस हजार, कुछ भी नहीं था यार इस क्वेश्चन में। इसे देखते हैं, ये न्यू पैटर्न हायरार्की बेस्ड है, सेम फनल जैसा ही कॉन्सेप्ट रहता है इसका। अच्छा क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन मैं कहती हूँ अगर आ गया ना आपका तो बढ़िया रहेगा। किसी ने डिमांड करी थी कि मैम करवा देना, हालाँकि मैंने भी आज तक नहीं कराई कभी यूट्यूब पर, बट मैं करवा दूँगी, किसी स्टूडेंट ने डिमांड की थी मैम करवा देना। पढ़ लो फिर बोलना डन, मैं आगे बढ़ूँ फिर करवाऊँ उसको। कल मुझे ट्राइपॉड लेने जाना है अपने लिए, मेरा ट्राइपॉड टूट गया है, बहुत मतलब बहुत नीडेड रहता है ट्राइपॉड, इसी वजह से कल मैं कैमरा नहीं सेट कर पाई, कुक्कू ने तोड़ दिया ट्राइपॉड, बहुत शैतानी करने लगी है वो। चलिए इसे देखते हैं, बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही मतलब दिमाग फ्री क्वेश्चन, आओ। हमें कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन है और एक मुझे डायग्राम सा दिया हुआ है फ्लो चार्ट टाइप का। क्या बोला है इन्होंने, total population in Delhi. So ये मुझे पी दी है, people having Covid symptoms, okay, तो यहाँ से आएंगे कुछ लोगों में कोविड सिम्टम्स होंगे। तो यहाँ पर इन्होंने क्या बोला, पीपल टेस्टेड पॉजिटिव, तो ये जो पॉजिटिव सेट, अ, टेस्ट हो रहे हैं वो है, पीपल टेस्टेड नेगेटिव ये वो है, दूसरे वाले जो नेगेटिव टेस्ट हो रहे हैं, ठीक है। होम आइसोलेशन में जो लोग जाते हैं वो है 12.5% ऑफ पी, तो पी की वैल्यू पता लगेगी, देन ये वैल्यू भी फाइंड कर लेंगे। हॉस्पिटल ट्रीटमेंट के लिए जो जाते हैं वो है आर, तो ये किसमें से है, जो पॉजिटिव हो रहे हैं उनमें से दो आपके ग्राफ, अ, दो लाइंस दी गई हैं। आगे बोला पीपल टेस्टेड नेगेटिव, तो जो नेगेटिव यहाँ पर रहते हैं तो वो क्या प्लान करेंगे, कुछ वैक्सीनेशन का करेंगे, कुछ उन्हें वैक्सीनेशन नहीं कराई होगी, ठीक है। तो जो प्लान कर रहे हैं वैक्सीनेशन के लिए वो क्या है, एस। और इनमें से जो पीपल वैक्सीनेटेड हो गए हैं प्लानिंग फॉर, uh, वैक्सीनेशन, और जो वैक्सीनेटेड हो गए हैं इसमें से वो कितने हैं आपके टी। तो दोनों चीजें यहाँ पर अलग-अलग हैं, क्लियर। आगे देखिए, अब जो वैक्सीनेशन के लिए जा रहे हैं वो सेंटर 1, सेंटर 2, सेंटर 3 पर जा रहे हैं, और ये मुझे क्या दिया हुआ है, नंबर ऑफ पर्सन्स वैक्सीनेटेड यहाँ पर हमें दिए गए हैं, ठीक है। ये दिया, जो पढ़ लेंगे क्या क्या दिया हुआ है। Uh, further following information is also known. जो भी प्रॉब्लम हमारी यहाँ पर रह गई होगी, मान लो, मतलब जो भी, uh, क्लियर नहीं है वो यहाँ से इन्होंने क्लियर कर दिया होगा। S is 900% more than that of R, 900% more that is 1000%, 1000% की वैल्यू कितनी होगी, 10 होती है, तो S is 10 of R, यही बोल रहा है यहाँ पर, ठीक है। समझे इस बात को? फिरकी ले रही है मेरी छींक बहुत देर से। <laughs> Number of people knows planning for vaccination is 8000, तो जो यहाँ पर प्लान नहीं करते वैक्सीनेशन का, ये मुझे साफ साफ दे दिया 8000। आगे बोला है number of written below centre 1 2 3 indicated the number of doctors in that centre, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने बोला है कि ये जो नंबर्स हमें दिए गए हैं ये किसके नंबर ऑफ डॉक्टर्स दिए गए हैं। और आगे बोला क्या, each doctor in centre 1 2 3 vaccinate 20 10 15 people respectively. ये बात समझ रहे हो क्या? हर सेंटर पे यहाँ पर क्या है, हर एक डॉक्टर यहाँ पर 20, यहाँ पर 10 और यहाँ पर 15 पीपल की वैक्सीनेशन करता है। तो ये जो मुझे C one, C two, C three denote किए गए, ये क्या डिनोट किए गए, ये डॉक्टर्स। तो जब हर डॉक्टर 20 कर रहा है तो 180 डॉक्टर टोटल कितने वैक्सीनेशन करेगा, 180 into 20, that is this value is अठारह दूनी छत्तीस सौ। क्लियर, दिस वैल्यू इज 2000 और दिस वैल्यू इज 15, 15 कितना होता है बताओ, टू टू फाइव ज़ीरो तो ये आ गए आपके total number of people vaccinated. Clear? ये बात समझ में आई? देखो मैंने कहा था ना यहाँ पर हमें क्लियर नहीं हुआ था पॉइंट, बट यहाँ पर हमें क्लियर हो गया, ठीक है। तो जो इन्फॉर्मेशन वहां से ना हो आप नोट से देख सकते हो। और sbi में मैंने फिर से बताया आपको, खास बात यही है कोई भी न्यू पैटर्न आएगा डायरेक्शन पूरी देगा वो, ठीक है। Number of male and female vaccinated in centre two, तो सेंटर टू की अगर हम बात करें मेल फीमेल कितने हैं यहाँ पर, थ्री एल और, और एल, ठीक है। सी थ्री की बात करें तो सी थ्री में मेल दे रखे हैं ट्वेंटी फाइव एम और फीमेल दे रखी है टू एल। सी वन की बात करें तो ये बड़ी सी वैल्यू टू आर और इधर एक बड़ी सी वैल्यू दी गई है, मैं नहीं लिख रही अभी, ठीक है, ये वाली। आगे बोला है पी की वैल्यू हमें ये सारी कहानी रच के निकालनी पड़ेगी, समझे बात को? एक बार और रिपीट कर दूं, एक बार क्या, आप ये तो समझ रहे हो ना, इस एरो का मतलब क्या होता है, इसके दो पार्ट। भाई कोरोना के सिम्टम पाए गए टोटल पॉपुलेशन पी में से, कुछ पॉजिटिव हुए कुछ नेगेटिव हुए। जो पॉजिटिव है वो होम आइसोलेशन में जाएंगे या फिर हॉस्पिटल जाएंगे। जो टेस्टेड है वो या तो वैक्सीनेशन का प्लान करेंगे या आलस करेंगे, घर पे बैठे रहेंगे। वैक्सीनेशन का जो प्लान कर रहे हैं उसमें से भाई कुछ ही वैक्सीनेटेड होंगे क्योंकि सबका नंबर नहीं आया, तो वो टी है। टी में से C one, C two, C three तीन सेंटर दिए गए और ये कुछ वैल्यूज गिवन थी जिनको यहाँ पर नहीं बताया गया। यहाँ बता दिया गया कि जो C one, C two, C three में जो वैल्यूज दी गई है वो टोटल नंबर ऑफ डॉक्टर्स की दी गई है और ईच डॉक्टर वन टू थ्री में बीस पेशेंट, ये टेन पेशेंट और ये फिफ्टीन पेशेंट्स का क्या करता है, वैक्सीनेशन, सॉरी पीपल का वैक्सीनेशन करता है। तो जब एक बंदा बीस का कर रहा है तो एक सौ बीस डॉक्टर कितने का करेंगे, एक सौ बीस गुणे एक सौ अस्सी गुणे बीस, ये हो गया छत्तीस सौ, ये हो गया टू हंड्रेड इंटू टेन, ये हो गया वन फिफ्टी इंटू फिफ्टीन, सारी वैल्यूज आ गई, ठीक है। सेंटर की ये तो आपकी टोटल पॉपुलेशन ऑफ दिल्ली है, इस पे तो हम बाद में जाएंगे भाई, अभी हम एक एक करके पहले मेल फीमेल तो निकाले, पॉपुलेशन तो बाद की बात है ना, अभी थोड़ी निकाल दोगे। चलो अब मुझे एक बात बताओ, पहले में क्या था आपका थ्री और, और सॉरी टू सी टू में था थ्री एल प्लस का एल, और टोटल कितने आए थे वैक्सीनेटेड लोग, ये थे हमारे टू थाउजेंड, और यहाँ मेल फीमेल का रेशियो दे रखा है, तो थ्री एल प्लस एल यही तो टोटल वैक्सीनेटेड हुए होंगे सी टू सेंटर से, तो ये टोटल वैल्यू किसके बराबर हो गई, दो हजार के इक्वल। तो four L is equal to कितना, टू थाउजेंड, तो एल की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से बताइए, एल इज इक्वल टू कितना, चार पंचे बीस, पांच सौ आ गए। समझे इस बात को भाई, बहुत इजी सा है, इतना टाइम क्यों लग रहा है। तो मेल फीमेल मैं यहाँ लिख दूं, मेल कितने हो गए, थ्री एल थे तो तीन पचे पंद्रह सौ हो गए, और फीमेल कितनी थी, एल थी, तो ये तो पांच सौ ही रही। सॉरी यार, इसमें नहीं आएगा, इसमें आएगा, इसमें मेल और फीमेल आएंगे, पेन ही चेंज कर देते हैं।
ये आ गया पंद्रह सौ और ये हो गई पाँच सौ। अब ये क्या बोला था, सेंटर थ्री की बात करी जाए, थ्री में फीमेल बोली थी टू एल, तो जब थ्री में बात करेंगे इसमें मेल और फीमेल की, तो फीमेल कितनी है two L, that is two five ज़ा टेन, ये हो गई एक हजार, क्योंकि एल की वैल्यू तो हम ऑलरेडी फाइव हंड्रेड निकाल चुके हैं, और ये वैल्यू कितनी है ट्वेंटी फाइव एम। तो मेरे को एक बात बताओ टोटल कितने हैं टू टू फाइव जीरो, तो टू टू फाइव जीरो में से आप एक हजार माइनस कर दोगे तो मेल कितने आ जाएंगे, ग्यारह सौ पचास आ जाएंगे कि नहीं, सॉरी बारह सौ पचास। क्यों? क्योंकि हमने इसमें से एक हजार माइनस कर दिया। तो अब ये जो वैल्यू है मेल की, ये किसके बराबर होगी, पच्चीस एम के बराबर होगी। तो मेल कितने हैं इसमें twenty five M is equal to बारह सौ पचास, तो एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी पचास। क्लियर, ये बात समझ में आई कि नहीं बताओ? सब मिल जाएगा, आप कुछ नहीं, आपको देखो ऊपर से गर्दन नहीं पकड़नी है, ऊपर से आप समझते हैं, नीचे से गर्दन पकड़ के पूरा सॉल्व करते जाओगे, ठीक है। यही होता है फनल का भी कॉन्सेप्ट ज्यादातर, और हायरार्की फ्लो चार्ट सबका यही होता है, ठीक है। तो क्लू आपको पकड़ना होता है बस। अब इसी तरह बाकी के निकालो। अब यहाँ पर क्या वैल्यू थी, अब आपके पास एल और एम दोनों आ गए, ठीक है, आर की वैल्यू नहीं पता, तो अब सेंटर वन को टारगेट तो हमें करना ही पड़ेगा, है ना। सेंटर वन में टोटल कितने आए हैं छत्तीस सौ, और ये मेरे को दे रखा था कितना टू आर और ये, तो ये तो हम निकाल लेंगे यहाँ से, क्यों? क्योंकि इसकी वैल्यू हम फाइंड कर सकते हैं, एल भी है मेरे पास, एम भी है, एम कितना आया है पचास आया है, तो यहाँ पर जब एल की वैल्यू रखोगे पाँच सौ और एम की वैल्यू रखोगे पचास, तो चार सौ पचास आएगा कि नहीं ये वैल्यू, ठीक है। डेटा डन, इजीली कर लो यार, सब आ जाएगा। चलो मैं यहाँ निकाल देती हूँ, जगह नहीं उधर। L minus M minus two hundred, इसको क्या करोगे, एल की वैल्यू ऑलरेडी फाइव हंड्रेड निकाल दी, ये हमारा कितना हो गया फिफ्टी और ओके, और ये हो गया माइनस का टू हंड्रेड, तो चार सौ पचास, चार पंचे बीस, चार चौक सोलह, सत्रह अठारह, और इसमें से दो सौ माइनस कर दोगे, मतलब इसमें आपके मेल और फीमेल दोनों आ गया। मेल हमारे टू आर दिए हुए थे और फीमेल कितनी आ गई आपकी, ये ऑलरेडी हमने काउंट कर ली, आ गई सोलह सौ। तो छत्तीस में सौ में से सोलह सौ जब माइनस करोगे यहाँ पर, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू आर की वैल्यू आ गई आपकी दो हजार। तो आर कितना आ गया, two R is equal to two thousand, तो R is equal to what, one thousand. समझे इस बात को?
ठीक है, अब पी की भी वैल्यू निकाल लो, सारी वैल्यू आ गई भाई, कुछ भी नहीं बचा, ठीक है। अब इजी हो गया क्वेश्चन। नाइन आर, तो nine R that is R की वैल्यू है एक हजार, तो ये हो गया नौ हजार, चौदह पंचे सत्तर, सात हजार और प्लस फोर एम परसेंट, मतलब फिफ्टी परसेंट आधा करोगे चार छंग चौबीस, ये हो गया आपका चौबीस हजार। तो नौ सात सोलह, सोलह चौबीस कितना होता है आपका छह चार दस, और ये वैल्यू आ गई आपकी टोटल कितनी होता, नौ सात सोलह ही तो होता है ना, चौबीस, छह चार दस, दो तीन चार, तो ये टोटल आ गया आपका चालीस हजार। समझ गए इस बात को, है ना? आ गई सारी वैल्यू, पी की वैल्यू, तो टोटल पॉपुलेशन हमारे पास आ गई चालीस हजार। अब यहाँ पर बताओ होम आइसोलेशन में कितने होंगे, इसका one by eight part that is this value is five thousand. Okay, अब यहाँ पर हमें नहीं पता, तो जो जो वैल्यूज पता है सिर्फ हम उनको ही अभी निकाल लेते हैं, ठीक है। अब नेगेटिव कितने हुए, प्लानिंग फॉर वैक्सीनेशन, तो प्लानिंग फॉर वैक्सीनेशन और पीपल वैक्सीनेटेड, वैक्सीनेटेड कितने आ गए आपके बताइए यहाँ पर, आ, ये थे आपके टोटल छत्तीस सौ, दो हजार और बाईस सौ पचास, इनको सबको ऐड करो कितने हो जाएंगे बताओ। ये टोटल वैल्यू ऐड करिए छत्तीस सौ, दो हजार और बाईस सौ पचास, क्योंकि ये सारे पीपल आपके वैक्सीनेटेड, वैक्सीनेटेड हुए ना यहाँ पर, तो ये आ गया आपका ऐड होके seven eight five zero. Clear बताइए। और आपसे यहाँ पर एक लाइन और बोली थी, S is nine hundred percent more than that of R, that is S is equal to ten R, तो S की वैल्यू कितनी आ जाएगी दस हजार, तो S क्या था आपका यही था, तो S की वैल्यू दस हजार यहाँ पर लिख दोगे। तो अगर मैं आपसे बोलूँ टोटल टेस्टेड नेगेटिव, तो दस हजार और आठ हजार, ये वैल्यू आ गई आपकी अठारह हजार। कुछ भी नहीं था यार अब इसमें, है ना, सारी वैल्यूज हमें एक एक करके निकाल लेनी थी। पहला क्वेश्चन क्या है, find the number of people who do not have Covid symptoms. ऐसे कितने लोग हैं जिनमें कोई भी कोविड सिम्टम नहीं था, बताइए। ऐसे कितने लोग हैं जिनमें कोई भी, ये वो वाले बंदे थे जिनमें कोविड सिम्टम्स था, तो मतलब चालीस हजार तो टोटल पॉपुलेशन है। अगर मेरे पास कोविड सिम्टम वाले लोग आ जाएं तो मैं चालीस हजार में से माइनस करके जिनमें को, आ, कोई भी सिम्टम नहीं था इनको हम यहाँ पर निकाल लेंगे। निकाल लेंगे कि नहीं निकाल लेंगे बताओ। आर की वैल्यू ये थी, आर कितना आया था हमारा एक हजार, ठीक है। अब क्या पांच हजार और छह हजार और अठारह हजार, आठ छह चौदह हजार, इसमें से चौबीस हजार माइनस कर दोगे आपके वो लोग आ जाएंगे जिनमें कोई भी कोविड सिम्टम नहीं था। तो ये कितने हो गए, दस में से चार क्या छह, सोलह हजार आपका आंसर हो जाएगा। समझ रहे हो बात को कि नहीं भाई? जिनमें सिम्टम था वो या तो गेट पॉजिटिव हुए या नेगेटिव हुए, तो कुछ ऐसे लोग भी तो होंगे जो पॉजिटिव नेगेटिव कुछ नहीं हुए, जिनमें सिम्टम ही नहीं थे, ठीक है। तो वो वाला पार्ट कहाँ से आएगा हमारा यहाँ पर, वो वाला पार्ट आया आपका टोटल पॉपुलेशन में से, ये हमें सिम्टम वाला पार्ट दे रखा था, तो सिम्टम में मुझे पॉजिटिव सारे ऐड करने पड़ेंगे और नेगेटिव और फिर उसके बाद क्या करूँ मैं, टोटल पॉपुलेशन में माइनस कर दूँ तो वो बंदे आ जाएंगे जिनमें कोई भी सिम्टम नहीं था। तो ये हमने कैसे निकाला है, यहाँ पर सबको ऐड कर दिया। पॉजिटिव वाले कितने थे, ये पांच हजार, या ये आर थे तो आर की वैल्यू एक हजार थी, तो टोटल पॉजिटिव कितने आ गए आपके पास, छह हजार। फिर यहाँ पर अगर हम बात करें एस की वैल्यू हमने दस हजार निकाल दी और not planning जो नहीं कर रहे थे वो हमें डायरेक्ट दे रखे थे, तो टोटल ये वैल्यू होगी अठारह हजार। ये अठारह हजार, ये छह हजार, टोटल चौबीस हजार माइनस कर दो चालीस में से सोलह हजार आ जाएंगे जिनमें कोई भी सिम्टम नहीं था। क्लियर? RUDRA 2.0 आपका एक नवंबर से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। जितने भी स्टूडेंट इनरोल करना चाहें तो भाई पहले दिन से ही करो, क्योंकि आप एक एक दिन कीमती है आपका। बाकी ये चौबीस होगा। Find the number of people planning for the टीकाकरण या वैक्सीनेशन। कितने ऐसे लोग थे जो प्लान कर रहे थे, तो ये ऑलरेडी हम यहाँ पर फाइंड, फाइंड कर चुके हैं कितने आए थे। हमारी एस की वैल्यू दस हजार आई थी ना, सॉरी क्या बोला है, people planning for vaccination but did not get vaccinated. देखो क्वेश्चन ना थोड़ा थोड़ा सा आपको घुमा घुमा के दिए हुए हैं यहाँ पर, तो समझना इस बात को। ये सारे बंदे क्या थे, वैक्सीन लगवा कर आए थे, और टोटल कितने आए थे, seven eight five zero. Already सबको ऐड कर दिया था हमने, ठीक है। और यहाँ पर जो प्लान कर रहे थे ये एस थे, तो इसकी वैल्यू कितनी आई थी, दस हजार। तो भाई दस हजार में से वैक्सीनेशन कितनों ने लगवा ली, सेवन एट फाइव जीरो ने लगवा ली। तो इन्होंने बोला है क्या कि ऐसे बंदे बता दो जिन्होंने प्लान तो किया बट वैक्सीनेट नहीं हुए, तो वो क्या हो जाएंगे, एस माइनस, ये जो वैक्सीनेशन जिन्होंने करवा ली उनको माइनस कर दीजिए, तो एस की वैल्यू हो गई टेन थाउजेंड। और यहाँ पर आ, जिन्होंने वैक्सीनेशन लगवा ली वो कितने हैं, सेवन एट फाइव जीरो। देखो कल हो सकता है मैं आपका लीव ले लूं, क्योंकि आ, मैंने वैसे तो लीव होती है लेकिन मैंने कहा था क्लास लूंगी, पर मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तो आपकी मंडे से क्लास ना इफेक्ट हो, इसलिए अगर मुझे लेनी पड़ी तो मैं कल ले लूंगी, नहीं तो ज़्यादा तबीयत खराब होगी तो दिक्कत हो जाएगी ना। इक्कीस सौ पचास ही आ रहा ना, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, इसका आंसर आप लोग बता दो। हाँ एस माइनस टी पूछा है, मैंने वी लिख दिया, टी है, ठीक है, मैंने वैक्सीनेटेड का वी लिख दिया था। क्लास रिकॉर्डेड नहीं है भाई, क्या भूले भटके चले आए हो क्या क्लास में आज? कुछ लोग तो बस ऐसे ही आते हैं, हाल चाल लेके देख के चले जाते हैं। यहाँ पर आपको पता है क्या करना है, यहाँ पर आपके मेल फीमेल आए थे, यहाँ मेल फीमेल आए थे और यहाँ मेल फीमेल आए थे, सारे मेल को ऐड कर देना है और सारी जो फीमेल आई थी उनको ऐड कर देना है। फिर सबका क्या कर लेना है, आपको डिफरेंस देख लेना है। हाँ कल कोशिश रह, अ, मतलब रहेगी क्लास लूँ, लेकिन अगर नहीं तबीयत ठीक रही तो कल आपकी यूट्यूब पे दोनों पर लीव ले लूंगी, क्योंकि एक दिन प्रॉपर रेस्ट बहुत ज़रूरी है, इस वीक बहुत ज़्यादा काम रहा है। नेक्स्ट, दिल्ली की कुल जनसंख्या चालीस हजार, population already we have calculated. Okay, हाँ टू पॉइंट ओ के आपके क्वेश्चंस रेडी हो रहे हैं, ठीक है। एंड बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैंने बनवाए हैं। आज डेमो क्लास है आपकी मेंस की, ठीक है। प्रीलिम्स के क्वेश्चन नहीं लिए मैंने, पीओ मेंस लॉजिकल क्वेश्चंस लिए हैं। नंबर सिस्टम का भी है एक छोटा सा केसलेट आपका। तो आज बहुत बेहतरीन क्लास है दस बजे वाली, तो उस पर भी हम लोग करने वाले हैं मेंस के क्वेश्चन, ठीक है। तो आना। तो बस इतने ही क्वेश्चन थे आज की क्लास में, एक और है, इसे और कर लो, बस खत्म करते हैं। इसके आगे कल करेंगे, ठीक है, कल मतलब जब भी क्लास होगी। अब देखो टॉपिक क्या क्या बच रहे हैं जो मेरी नज़र में अभी रह गए हैं। एक है आपका फनल, सनबर्स्ट हो गई आपकी, ठीक है, बबल हो गई, और कैंडल स्टिक हो गई, और नेगेटिव मार्किंग बेस्ड डीआई हो गई, आ, जो आपके छूट रहे हैं अभी, ठीक है, रडार हो गई, तो रडार और बबल तो मैंने एक ही में मिक्स करवा दिया है आपका। तो ये सारे टॉपिक्स हैं जो अभी आपके रह गए हैं, तो इनको मैं कवर करूंगी। और बाकी जो चल रहा है लॉजिकल तो है ही भाई, वो तो अपना पार्ट बना ही हुआ है, वो तो स्केड्यूल में लगा है। बाकी ये आपके अलग से मुझे करवाने हैं जो रह गए, ठीक है। ओके पीआरजी कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, आप रिकॉर्डेड देखते हो तो, वैसे मैं रिकॉर्डेड नहीं, अभी तो लाइव ही चल रहा है। और आज एक बात और, रुद्रा वाला जो टू पॉइंट ओ बैच है, ठीक है, तो जिन स्टूडेंट्स को अगर आपके जानने में है तो उनको शेयर कर दो, क्योंकि बाद में लोग पूछते हैं मैम अब नया बैच स्टार्ट कर दो क्योंकि इसको पाँच दिन बीत गए, छः दिन बीत गए। तो भाई वैसा नहीं होता, आप भी जानते हो कि दोबारा अच्छी चीज़ें नहीं आती। जैसे आप बहुत लोग कह रहे हैं मैम डीआई का अगेन बैच स्टार्ट कर दो, तो भाई देखो वो सब हमारा यहाँ पर कोई बिजनेस का पॉइंट ऑफ व्यू नहीं था, मेरा बस एक इच्छा थी, मन था, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे पर्सनल मैसेज करके कहा था कि मैम बैच चला दो, ठीक है, इसलिए हम लोगों ने प्राइस भी ऐसा रखा था बहुत कम सा यहाँ पर, ठीक है। ठीक है, बढ़िया मजा आई। तो चलो एंड करते हैं आज सेशन को। इसका जो आंसर होगा आपका कितना आ रहा है बताओ ना बाबा, आप चलो देख लेते हैं। Positive rate is equal to total number of people tested positive upon में total number of people tested. तो पॉजिटिव टेस्टेड कितने थे, ये this value is five thousand, one thousand, तो टोटल पॉजिटिव हो गए आपके सिक्स थाउजेंड, ओके। और टोटल टेस्टेड पीपल कितने थे, ये क्या आया था, ये चालीस हजार था, ओके। टेस्टेड जो पॉजिटिव और प्लस नेगेटिव यही तो टेस्टेड होंगे, तो ये छह हजार आया था, ये आपका कितना आया था यहाँ पर, ये दस हजार था और ये आठ हजार था, मतलब छह हजार और अठारह हजार कितना, चौबीस हजार टोटल टेस्टेड थे। तो सिक्स थाउजेंड अपॉइंट में ट्वेंटी फोर थाउजेंड, क्यों गलत आ रहा है आंसर, वन बाय फोर, तो कितनी वैल्यू हो गई बताओ, पच्चीस परसेंट आएगा, नन ऑफ दीज आंसर, मतलब लास्ट में गलत करते करते क्यों जा रहे हो आप लोग।
X percent male are vaccinated, तो ये आप टोटल में से लोगे ना, एक्स परसेंट मेल, देखो ये डिपेंड करता है आपको किसके रेस्पेक्ट में ये वैल्यू दी गई है, ठीक है, ठीक है। टोटल ये आपको टोटल देखो एक्स परसेंट ऑफ मेल अगर आपका पूछा वैक्सीनेटेड दिया गया है, सपोज अगर हंड्रेड है तो हंड्रेड माइनस एक्स आप क्या लोगे, जो मेल आपके वैक्सीनेटेड नहीं थे, ठीक है। और अगर आप टोटल वैक्सीनेटेड में देख रहे हो कि अगर एक्स परसेंट यहाँ पर मेल वैक्सीनेटेड है तो हंड्रेड माइनस एक्स, ये आपको देखना पड़ेगा कि किसके रेस्पेक्ट में बात कही गई है, ठीक है। जो डेटा आपको गिवन होगा उसके लिए गया जाएगा, ठीक है। यस, ये बैच आपका बिल्कुल देखो दोबारा चीज अच्छी चीजें बनाने में टाइम लगता है, ठीक है। अब हम लोग का वो सिस्टम नहीं है कि जैसे अदर प्लेटफॉर्म्स क्या कहते हैं इकट्ठा बैच चल रहा है फिर दूसरा बैच भी अगले हफ्ते से आ रहा है, फिर तीसरे हफ्ते से नया बैच आ रहा है, तो वहाँ क्वालिटी गिर जाती है, ठीक है। मैं खुद ही आपसे सच बोलूं, अगर मैंने इस बैच के लिए जितनी मेहनत की है, अगर मेरे से कोई बोल देना चार बैच चलाओ, ठीक है, मुझे वैसे मैंने आपको बताया ऑफर आया था, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन क्वालिटी वहाँ गिर जाती है, ठीक है। तो अपना एक होता नहीं अंदर से एक सेटिस्फेक्शन होना चाहिए, तो मुझे बस वो चाहिए। मेन चीज होती है सेटिस्फेक्शन की हम बढ़िया से बढ़िया प्रोवाइड करें, डजेंट मैटर यहाँ पर, क्योंकि हमें ऐसी कोई यहाँ पर आ, कहते नहीं बिजनेस की बहुत ज्यादा नीड नहीं है यहाँ पर, सब कुछ अच्छा है यहाँ पर, ठीक है। तो चलो एंड करते हैं क्लास को, बाय बाय, टेक केयर। बस मेरा एक मन है कि आप लोग जितना हो सके प्लीज शेयर करिए टू पॉइंट ओ को, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या है देखो अच्छा इसमें भी कंटेंट बहुत अच्छा रहने वाला है, तो अच्छा लगता है, मतलब एक अप्रिशिएशन मिलता है कि हम ज्यादातर स्टूडेंट तक पहुंचे। जैसे रुद्रा डी आई बैच से मैं सेटिस्फाइड हूँ, ठीक है, जितने भी स्टूडेंट इसमें आए काफी इनरोलमेंट भी हुए और फीडबैक भी बहुत पॉजिटिव था, तो इससे मैं सेटिस्फाइड हूँ। तो बस वही चीज़ है कि आपका टू पॉइंट ओ से भी बढ़िया चला जाए तो यार खुशी मिलेगी, ठीक है। देखो लास्ट ईयर एक अगर सवाल आया था भैया जी, हमेशा इस चीज को ध्यान रखिए, परसेंटेज आपको किसी के भी रेस्पेक्ट में वो आपके एग्जाम में दे सकता है, ठीक है। कभी वो टोटल के रेस्पेक्ट में दे दे, कभी ए का परसेंटेज दे दे आपको सी के, टोटल सी के रेस्पेक्ट में। तो ये जब तक आपसे वो बोलेगा नहीं या डेटा आपको जो गिवन होगा आप उसे नहीं देखोगे। जैसे आपको नहीं समझ में आ रहा तो मैंने कल या परसों में एक डीआई करवाई थी, परसेंटेज बेस्ड थी वो आपकी, बाद में डेटा कैलकुलेट करने पर, तो आप उसको देख सकते हो एक बार, ठीक है। तो इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा, ओके।